एवरीवन, आज की वीडियो में हम क्लास सेवेंथ की विज्ञान की वर्कशीट नंबर सेकंड डेट है इस वर्कशीट की 9 अप्रैल 2021। आज की वर्कशीट का टॉपिक है आपका प्रकाश संश्लेषण। इस वर्कशीट में सबसे फर्स्ट दिया गया है बच्चों आपका स्वपोषण, जिसे हमने लास्ट वर्कशीट में भी डिस्कस किया था कि जितने भी आपके प्राणी होते हैं सभी को भोजन की आवश्यकता होती है। तो उसी तरह पोषण की ये एक विधि है जिसमें जो जीव होता है वो क्या करता है, अपना भोजन स्वयं तैयार करता है, उसे ही हम स्वपोषण कहते हैं। ठीक है, उदाहरण के लिए जैसे कि आपके पौधे यानी कि जो पादप होते हैं, हरे पादप, वो स्वपोषण करते हैं यानी कि अपना भोजन खुद से तैयार करते हैं, परंतु वे किस तरह से करते हैं इसे हम इस वर्कशीट में देखेंगे। सबसे फर्स्ट है कि पत्तियां जो होती हैं वो पादप की क्या है, खाद्य फैक्ट्री होती है। पादपों में खाद का जो निर्माण होता है वो पत्तियों में ही होता है। पत्तियों में एक हरा वर्णक होता है, अगर आप पत्तियों को देखें तो इसमें ग्रीन कलर का एक हरा वर्णक होता है जिसे कि हम क्लोरोफिल कहते हैं। ठीक है, पत्तियों के अंदर जो हरे कलर का वर्णक होता है उसे हम क्या कहते हैं बच्चों, क्लोरोफिल कहते हैं। ये सूर्य के प्रकाश की ऊर्जा का संग्रहण करने में पत्ती की सहायता करती है। तो क्लोरोफिल सूर्य की जो प्रकाश होती है, ठीक है, सूर्य का जो प्रकाश होता है उसका संग्रहण कर लेता है। ठीक है, उसके बाद है वह प्रक्रिया जिसके द्वारा हरे पादप क्लोरो क्लोरोफिल की सहायता से सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में कार्बन डाइऑक्साइड और जल से अपना भोजन तैयार करते हैं, इसे ही हम प्रकाश संश्लेषण कहते हैं। तो पौधे जिस तरह से अपना भोजन तैयार करते हैं, ये जो पूरी प्रक्रिया होती है इसे ही हम प्रकाश संश्लेषण कहते हैं। ठीक है, आप इसे याद कर लेना, बहुत इंपॉर्टेंट है एग्जाम के लिए कि हरे पादप क्लोरोफिल की सहायता से सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में कार्बन डाइऑक्साइड और जल भोजन तैयार करते हैं, प्रकाश संश्लेषण कहलाता है। ठीक है, ये प्रक्रिया हमारी प्रकाश संश्लेषण कहलाती है। हवा से कार्बन डाइऑक्साइड पत्तियों की सतह पर मौजूद छोटे छिद्रों के माध्यम से लिया जाता है। ठीक है, तो जो आ, हमारे पत्तियां होती हैं, इस तरह की जो लीव्स होती है, इसमें छोटे छोटे ऐसे छिद्र होते हैं, छोटे छोटे छेद होते हैं। ठीक है, इन छिद्रों को हम स्टोमेटा इंग्लिश में और हिंदी में रंध्र कहते हैं। ठीक है, इंग्लिश में इस तरह से आप, हिंदी में आप इस तरह से लिखेंगे, इसे हिंदी में क्या कहते हैं, रंध्र कहते हैं। इसमें जो छोटे छोटे से पत्तियों में जो छोटे छोटे से छेद होते हैं इसे ही हम स्टोमेटा या फिर रंध्र कहते हैं। ठीक है, उसके बाद है ये देखिए, ये आपका पूरा प्रकाश संश्लेषण का चित्र है, ये भी आपको याद करना है। ओके, उसके बाद है जल एवं खनिज वाहिकाओं द्वारा पत्तियों तक पहुंचाए जाते हैं जो नली के समान पादप में फैली होती हैं। पत्तियों द्वारा सौर ऊर्जा संग्रहित की जाती है तथा पादप में खाद्य रूप में संचित हो जाती है। अतः सूर्य सभी जीवित जीवों के लिए ऊर्जा का अंतिम स्रोत है। तो जो सूर्य है वो जितने भी जीवित जीव हैं सभी के लिए ऊर्जा का यानी जो एनर्जी होती है वो हमें सबसे ज़्यादा कहाँ से प्राप्त होती है, सूरज से प्राप्त होती है। ठीक है, इसीलिए ये सभी जीवित जीवों का ऊर्जा के लिए अंतिम स्रोत माना जाता है। ओके, उसके बाद आपके क्वेश्चन आंसर दिए गए हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है बच्चों, प्रकाश संश्लेषण किसे कहते हैं, तो आप इसका आंसर यहाँ से लिख लेना फर्स्ट। ठीक है, पूरा आएगा।
रंध्र से आप क्या समझते हैं, तो आप इसका आंसर लिखेंगे यहाँ से पूरा, ठीक है। हवा से कार्बन डाइऑक्साइड पत्तियों की सतह पर मौजूद छोटे छिद्रों के माध्यम से लिया जाता है। इन छिद्रों को स्टोमेटा या फिर रंध्र कहते हैं। सूर्य ऊर्जा का चरम स्रोत है, कैसे स्पष्ट कीजिए, तो आप इसका आंसर पूरा यहाँ से लिखेंगे। ये हो गया आपका आंसर नंबर थर्ड, ये था सेकंड। उसके बाद लास्ट है बच्चों की पत्तियां पादप की डैश होती हैं, ठीक, की खाद्य डैश होती है, तो आप इसमें लिखेंगे फैक्ट्री, ठीक है। जो पत्तियां होती हैं वो पादप की खाद्य फैक्ट्री होती हैं। ओके, तो ये थी आज की आपकी वर्कशीट। आई होप आपको अच्छी लगी हो। Thank you so much.